सब्सक्राइब कीजिए देख रिवी यूट्यू चैनल को और बेल आइकन को दबाईए ताकि सारा नोटिफिक्सन सबसे पहले मिल जाए साथ साथ ऑनलाइन डिल्स एन ओफर्स के लिए जोईन कीजिए हमारे टेलिगराम ब्राटकास को जोईन करने के लिए सार्च कीजिए ओफर आफ वर्ड और वहाँ पे जाके जोईन में क्लिक कर देजिए ताकि ओनलाइन डिल्स एन नोटिफिक्सन सबसे पहले आप लोग को मिल जाए धन्यवाद आज हम लोग पास कोडसे का SMPS है उसे हम लोग करने बाले अन्बॉक्सिंग और आप लोग को दिखाने बाले हैं वह SMPS टो कैसा है और उसका जो आप लोग को फिक्स कैसे करना है आप लोग CPU के अंदर वो भी मैं बता देने बाला हूँ तो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम किश आप देख रहे हैं देख रहे हैं तो चलो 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 चालू करते हैं तो यह देख सकते हम लोग पास आ गया है कोडसे का VS3 का हम लोग को आ गया है यह PSU Power Supply Unit तो इसका जो है हम लोग का पावर ठोग है 650W, 80+, यह आप लोग को 5 साल का वाराटी मिल जाएगा, यह फॉर इंडिया उनली लिखा गया है, पास साल का वाराटी ओपर कर रहा है, सिर्फ इंडिया लोक के लिए, याद लिए कि इंडिया में ही ओफर कर रहा है, 80X पावर सप्लाई है, यह सामने में आप कुछ इस टाइब का लुक मिल जा रहा है, और यहाँ पर देसकते कुछ details दिया गया है, अधी आप लोग पढ़ना चाते हैं, तो पर सकते हैं, और बाकी सारा चीज में जो लगाँगा तो आप लोग दिखा भी दूँगा, तो similar type का कुछ details आप लोग पिछे में मिल तो इस type का आप लोग यहाँ पर fan का, cable का photo देखी लेंगे जब ओपन करेंगे तब, आप लोग यहाँ पर देख सकते कुछ यहाँ पर दिया गया है, DC cable set किस type का है आप लोग यहाँ पर, तो यहाँ पर लोग कुछ picture से दिया गया है, आप लोग देख लिजे और बेटर मैं लुक तो आप लोग को open करेंगा तो दिखाई दूँगा किस type का आप लोग दिया गया है, यहाँ पर जो सब picture दिया है, और सब मैं आप लोग दिखा दे रहा हूँ, तो हम लोग कुछ बचा नहीं हम लोग चल्दी से unbox करते हैं, unbox करने से पहले मैं आप लोग दाम दिखा द लेते हैं, तो जड़ी जड़ी से unbox कर लेते हैं, और यहाँ पर लोग को इसको पढ़ना चाहेंगे, तो आप लोग पढ़ सकते हैं, लेकिन इससे कुछ खास important जोड़त नहीं पढ़ेगा, आप लोग यूजर मैनुवल दे दिया गया है, तो आप लोग को कुछ खास आप लोग पावर जाएगा इसके अंदर और यह अमरिकन स्टाइल में आप लोग को पॉइंट दे दिया है, तो इस टाइप का लूग है, चलें नेक्स्ट केबल देख लेते हैं, यहां पर पूरा केबल का सेट है, जो कि इसके अंदर ही अटाच किया हुआ है, तो हम लोग खोल लहन जाएं, तो भूरा इसके सांदर ही अटाच किया हुआ है, पीएज़ियू के अंदर heroic Mull точно के खोल लेते हैं, खोलने के बादि देख सकते हैं आप हैब लोग पास बहूँ बहुत स certains 003 केवल का सेट का जाएगा, जहां पहले पकिक्चर में हम लोग देखे थे हूँ एक्सटी 12 वोल्ट का आप लोग का केबल और यह वाला हम लोग दिखा देते हैं कहाँ पर है यहाँ पर लिखा भी हुआ है आप लोग को PCIe connector यहाँ पर लिखा भी हुआ है यह जाएगा motherboard के अंदर लेकिन पावर देगा graphics card को तो हम लोग इसको हम लगाएंगे कैसे हम देख लेंगे चलिए next को जो है आप लोग लाइन टू टू इन टू लिखा गया है इसका क्या मतलब है इतना सारा आप लोगा पॉंट है माने एक्सटी केबल एक ठोए और दूसरा जो आप लोगो यहाँ पर इन्टू और लिखा हुआ हुआ यहाँ पर जो PCIe जो है करेंटर यह दो ठोए मनें आपको एक ही केबल करने दो या फिर दिभाइट करके दे दिया मैं एक ठुका एकशाम्बल दिखा दे रहा हूं उसी टाइब से दिया गया है देखें PCIe जो लिखा हूं यहां पर देखें दो ठोड़ दिया हूँ एक ठोड़ तो तो देखें हम लोग आगे हैं यहां पर आगे यहां पर आप लोग को कुछे का भी लिषिंग दिया गया तो आप करना होगा या पड़ना होगा कुछ चनकाई चाहिए तो आप लोग दिखा यहां पर निखा दे रहा है यहां पर देख सकते हैं अंदर से कुछ हीट निकल लेगे अगया लेकिन कोई fan नहीं है यहां पे आप लोको power जो जो पॉइंट हो गया यहा पर लगाना परका यह श्隊 दे दिया गया यहा पर जो है को को कॉल करने के लिए करेगा ताकि आप लोग को यह PSU है उसको कूल रख पाए तो इस टैप्स के आप लोग को चाहुत अब से लुक दिया गया चलिए हम लोग करके लगा लेते सारा पॉइंट को और देखते कहां कहां जाएगा तो देखते हैं हम लोग सारा इस चीज निकाल लेते हैं और खोल लेते हैं सबकुछ और देखें सारा इसको खोल के मैं अपना PSU जो पूराना है वो निकाल लिया हूँ यह 450W का था हम लोग अभी 650W का लगाए है तो इसमें प्रॉब्लम हो रहा था बार बार मिया CPU बंद हो जा रहा था जब भी रेंडर में बैठाता था तो बंद हो जा रहा था इसलिए मैं तो यहाँ वाला PSU खरता हूँ जो कि यह 650W का यह है 450W का तो 200W बढ़ा दिया हूँ जाला देखिए को यहाँ पे वायर रेंडमयली दिया गया है और यह बहुत प्रॉब्लम होता है फिक्स करने में कहां पर कौन सा जाए गा है और बहुत ज़लाथ प्रॉबलम होता है लेकिन यह जो नयावाला है कोरसे का इसमें एक ब्लैक कलर का लेर चरह है था कि आछिछ स और देखते किस तरह से वाइडर्स दिया गया है तरह इसको लगा लेते हैं अंदर और दीखते काम जांगाए गाए जैए तो यहां ब्लग को यहां पर खरीक फिक्स कर शकते हैं जक्तर में पष alguém होता है तो यह देख सकते हैं जिसमें CPU लिखा हुआ है वह आला पॉइंट आप लोग क्या करना है नीचे में देख सकते हैं ATX 12V लिखा हुआ है उसमें आप लोग लगा देना तो जल्दी सम लोग लगा देते हैं यहां पर पूश करें के लगा देना है पहला लगा देख सकते हैं आप लोग सबसे बड़ा पॉइंट दिखेगा यहां पर आप लोग देख सकते हैं यहां पर यहां पर एटी के लगा लेंगे तो चलिए आप लोग प्रेशर के लगा देख चापके इसको लगा देख सकते हैं यहां पर लोग अच्छे से लग गया है यहां पर लोग यहां पर दिख रहा होगा है आप लोग जो पैटरन है कुछ इस टैप से आप लोग जाएगा और यहां पर यहां पर यहां पर लोग लगा लेना तो जल्दी समय लगा लेते हैं तो यहां पर लग गय परफेट्ली यंग तो और लोग के लिए घ्लाइए सब्सक्राइबूं को यह लग बिध करना आप लिए दो पॉइंडियन जू आप लोग पॉइंट रहता है यानि को आप लोग जाए गया विए एसक्वार इसक्ते फोड्ड लंब यॉइंड ट्रेंकल बॉल बो बोब पुछ करके और यह लोग इंडियन इस्टाइल के आप लोग प्लग पॉइंट हो जाएगा तो आप लोग खईदना है तो आप लोग खईद सकते हैं तो आप लोग कुछ इस टैप का बन जाएगा उमीद करते हैं यह कोर्से के आप लोग को SMPS का unboxing दिखा है वो पसंद आगे हो पसंद आया हो तो आपनों like कर सकते हैं comment box से लिए सकते हैं यह आप लोग SMPS काफी अच्छा मिल आप लोग power supply अच्छे से कर देगा आप लोग का CPU का अंदर और मैं कैसे एसेंबल करना यह भी आप लोग दिखा दिया है तो आप लोग अराम से अपने से भी एसेंबल कर सकते हैं तो आज के वीडियो के लेगता है काफी है बाबाए राटार मिलते के एक फेस्टोर में कुछ नहा आफर और वक्सिंग लिए तो तक लिए याद रिकेगा देख र